बहुत से लोग चाहते हैं कि काश मेरा भी अकाउंट विदेश में होता, मैं भी वहाँ से पैसा लेता देता, हर एक काम कर सकता। तो मैं आज आपका यही प्रॉब्लम का सलूशन लेके आया हूँ। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं इस वीडियो में बताया हूँ कि कैसे आप घर बैठे अमेरिका में, जापान में, सिंगापुर में, मलेशिया में, हर जगह आप अपना फ्री में बैंक अकाउंट खोल सकते हैं और वहाँ पे पैसे को डिपॉजिट कर सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं, या फिर जो भी आप फ्रीलांसर साइट से कमाई करते हैं या फिर फॉरेन क्लाइंट के द्वारा आप पेमेंट रिसीव करते हैं तो यहाँ पे आप रिसीव कर सकते हैं और 100% सुरक्षित वो पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो कैसे बैंक अकाउंट खोलना है इसका स्टेप बाय स्टेप मैंने वीडियो में बताया है, तो आप इसको ध्यान से और लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। यदि आप स्किप करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे ध्यान से पूरे वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। मैंने इस वीडियो में समझाया है कि कैसे आप फ्री में 100% फ्री में बैंक अकाउंट खोल सकते हैं किसी भी देश में, और वहाँ से आप डॉलर में कमाई करें या फिर किसी भी करेंसी में कमाई करें तो उस पेमेंट को आप सुरक्षित अपने भारतीय अकाउंट में भी विड्रॉल कर सकते हैं, ले सकते हैं कुछ ही सेकंड में, और यहाँ तक कि वहाँ पे आपको चार्ज भी नहीं देना पड़ेगा। बहुत ही मिनिमम चार्ज है, जबकि दूसरी कंपनियाँ 10-10 परसेंट तक ट्रांजैक्शन चार्ज लेती हैं। लेकिन यहाँ पे आपका बैंक खुला है, वर्चुअल अकाउंट खुला है, तो यहाँ पे आपको कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, 100% फ्री है। या फिर आप विदेश में जा रहे हैं तो वहाँ पे भी यदि आपको पेमेंट लेना पड़ता है तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि घर पे हम पैसा कैसे भेजें या फिर घर से पैसा हम यहाँ पे मंगा के कैसे निकाल पाएँ। तो इन सारी चीज़ों का सल्यूशन इस वीडियो में बताया गया है, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और यहाँ पे पेमेंट को एक्सेप्ट करते हैं।
मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है, जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा और यहाँ पे आप साइन अप करेंगे तो आप पचास डॉलर तक यहाँ पे आपको बोनस भी मिलेगा। कैसे मिलेगा मैं आपको वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करूंगा, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं let's find the right account for you need, यानी आपको क्या किस अकाउंट की ज़रूरत है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। यानी सबकी यहाँ पे ब्रांडिंग दी गई है जो किसके किसके साथ ही कनेक्टेड हैं और किससे ज़्यादा यहाँ पे इनकी पे आउट ली जा रही है। फाइबर के द्वारा, फाइबर पे फ्रीलांसर का काम होता है, ठीक है। इन सारे जो भी ये टॉप ब्रांडेड कंपनियाँ इसमें फ्रीलांसर की काम होती है और यहाँ से पेमेंट रिसीव किया जाता है Payoneer के द्वारा, और ये ट्रस्टेबल है, बहुत ही काफ़ी समय से ये चल रहा है। तो चलिए हम देखते हैं कि इस पर साइन अप कैसे करना है। तो मैंने साइन अप पे क्लिक किया तो यहाँ पे आया, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है I M A, मैं क्या खोज रहा हूँ, तो यानी मैं फ्रीलांसर हूँ या ऑनलाइन सेलर हूँ, अफिलिएट मार्केटर हूँ, ठीक है, जो भी आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं क्या करूँगा, इंडिविजुअल पे क्लिक कर दूँगा।
और इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेंगे। I am looking to, मैं किस चीज़ की खोज कर रहा हूँ, तो आपको पहला ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है, क्योंकि हम अफिलिएट मार्केटिंग से या फिर अदर साइट से या फॉरेन कंट्री से हम क्लाइंट से अपना पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं, इसलिए यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे। यदि आप चाहते हैं फैमिली के द्वारा, फ्रेंड के द्वारा पेमेंट भेजना या रिसीव करना, तो इस सेकंड ऑप्शन को आप चूज कर सकते हैं। अदरवाइज यदि आप चाहते हैं कि एटीएम कार्ड लेना, यानी एटीएम प्रीपेड कार्ड लेना, तो आप थर्ड ऑप्शन पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैं पहले पे ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा और इसको सेलेक्ट कर लूँगा, क्योंकि मैं विदेशी कंपनियों से या फिर विदेशी जो भी लोग हैं उनका काम करके दूंगा और उनसे पैसा लूँगा। तो मैं पहले वाले पे get paid by international client और या मार्केट प्लेस पे क्लिक कर देंगे, इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, खुलकर ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी आप पैसा कमाएंगे उसको एटीएम के द्वारा भी आप यहाँ पे विड्रॉल कर सकते हैं, या फिर जो भी फ्रीलांसिंग साइट है वहाँ पे आप काम करेंगे तो उसका जो भी पैसा है आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर दिया जाएगा, आईएफएससी कोड दिया जाएगा, बैंक किस एरिया में लोकेटेड है पूरा इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, ठीक है। या आप इसको मोबाइल फ़ोन से भी मैनेज कर सकते हैं। इसका एंड्रॉयड ऐप और आईओएस ऐप दोनों यहाँ पे अवेलेबल हैं, उसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसको भी मैनेज कर सकते हैं। अब रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने एक डैशबोर्ड ओपन होगा, ठीक है। तो इस डैशबोर्ड में आपको पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप करना है। आपको इंडिविजुअली और कंपनी यहाँ पे दो दिख रहा होगा, तो आपको सिंपली इंडिविजुअल पे ही रहने देना है। आपके पास कोई कंपनी नहीं है, यदि कंपनी है तो आप कंपनी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन भी आपको फिलअप करना पड़ेगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे इंडिविजुअल पे ही क्लिक रहने देना है और यहाँ पे अपना फर्स्ट नाम, लास्ट नाम, ईमेल एड्रेस और बर्थ ऑफ डेट यहाँ पे डाल के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं जल्दी जल्दी अपना इन्फॉर्मेशन फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे वही ईमेल आईडी डालिएगा, क्योंकि इस ईमेल आईडी को आपको वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा, यानी इस जो भी वेरिफिकेशन कोड है, लिंक है, वो आपके ईमेल आईडी पे सेंड किया जाएगा। तो आप अपना रियल और वैलिड ईमेल आईडी डालिएगा और रियल डेट ऑफ बर्थ डालिएगा जो आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड में हो, वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालिएगा, क्योंकि आपको पेमेंट लेना है और भेजना है तो इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे ही आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो आप पूरा अपना रियल इन्फॉर्मेशन फिलअप करते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी आपका अकाउंट खुल रहा है और एक साथ बहुत से फॉरेन कंट्री में आपका अकाउंट खुल रहा है, तो आप यहाँ पे अपना रियल इन्फॉर्मेशन ही यहाँ पे दीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको पूरा मिला लेना है जो आप आपने सही से भरा है कि नहीं भरा है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
उसके बाद हमारे सामने ये डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पे आपको अपना कॉन्टैक्ट फिलअप करना है। आप यहाँ से अपनी कंट्री जो भी हो सेलेक्ट कर लेंगे। मेरा इंडिया है तो मैं इंडिया ही सेलेक्ट कर लूँगा। और यहाँ पे अपना स्ट्रीट और नंबर, यानी जो भी आपका लोकेशन है वो आपको स्ट्रीट यानी गली नंबर डालना है और अपना हाउस का नंबर भी डालना है, ठीक है। जहाँ पे भी अपना पूरा डिटेल यहाँ पे रियल इन्फॉर्मेशन भरना है। जैसे ही आप बैंक खुलवा बैंक जैसे ही आप बैंक में खाता खुलवाने जाते हैं अपना पूरा इन्फॉर्मेशन भरते हैं, वैसे ही आपको यहाँ पे भी भरना है। तो मैं अपना इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप कर दूँगा। उसके बाद आपको यहाँ पे वैलिड मोबाइल नंबर डालना है। वहाँ पे आपको छः डिजिट का कोड जाएगा, उस कोड को यहाँ पे डाल के वेरीफाई करवाना है। तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है, सेंड कोड पे आपको क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे कोड चला गया है, उसको देख लेना है। देखने के बाद उस कोड को यहाँ पे फिलअप कर देना है, यहाँ पे डाल देना है। तो मेरा कोड ये है, डाल दिया। उसके बाद आपको करना क्या है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेलेक्ट करना है। वो पासवर्ड जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, आपके अकाउंट को कोई भी एक्सेस नहीं कर पाए। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐसा है जो आपको हमेशा याद रहे। तो जैसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन और यहाँ पे आंसर डाल दूंगा, ताकि जब भी कोई रिकवरी हो या फिर मैं फॉरगॉट अपना पासवर्ड भूल जाऊँ तो ये क्वेश्चन मुझसे वहाँ पे पूछा जाएगा और उसका सही आंसर दूंगा तभी मेरा अकाउंट रिकवरी हो पाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पे एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिएगा। जब भी आप पासवर्ड भूल जाएं या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप रिकवरी करते समय इस क्वेश्चन का आंसर सही से दे सकें। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, पेन नंबर डालना है। पेन का नंबर जो होता है वो डालना है। पेन नंबर यदि आप यदि आपके पास पेन कार्ड नहीं है तो आप अपने घर में किसी का भी पेन कार्ड हो उसका आप यहाँ पे पूरा डिटेल डाल दीजिएगा पेन नंबर का, और उसका पेन पे जो भी नाम है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद जो नीचे कैप्चर कोड दिया गया है उसको डाल देना है। सेम वैसे ही लिख देना है जैसे यहाँ पे कैप्चर कोड दिया गया है, और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका ऑलमोस्ट डन हो गया है। यहाँ पे आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, तो आपका पर्सनल अकाउंट है या बिजनेस अकाउंट है, यानी जो भी आपने बैंक अकाउंट खोला है अपने लोकल ब्रांच में वो अकाउंट कैसा है। यदि आपका पर्सनल है तो आप यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालिएगा। यदि आपका बिजनेस अकाउंट है, यदि आप कोई बिजनेस कर रहे हैं उसके नाम से आपका अकाउंट खुला है तो बिजनेस अकाउंट पे क्लिक करके आप डिटेल डाल सकते हैं।
तो मैं यहाँ पे पर्सनल अकाउंट है, आपका अकाउंट जिस भी बैंक में खुला है यहाँ पे बैंक सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं पंजाब यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देंगे। अकाउंट खोलते समय जो भी आपका बैंक अकाउंट नंबर मिला होगा वो यहाँ पे फिलअप कर देना है, आईएफएससी कोड डाल देना है और जो आपने अभी पहले कुछ समय पहले ही आपने पैन कार्ड का जो नंबर डाला है वो यहाँ पे आपको डाल देना है और आपको अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर लेना है। आपका अकाउंट सेविंग है या करेंट है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिलअप करने के बाद आपको ये टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप इसको ट्रिक कर देंगे, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये आपका ट्रिक हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक बार पूरा रिव्यू देख लेना है कि जो भी आपने इन्फॉर्मेशन भरा है वो सही है कि नहीं है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे इंफॉर्मेशन एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, कोई मिस्टेक तो नहीं हुआ है। उसके बाद आप नीचे आके सबमिट कर दीजिएगा। आपका अकाउंट यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है और ये रिव्यू में चला गया है। ये रिव्यू होने में दो से तीन दिन का टाइम लेता है। जैसे ही आपका अकाउंट रिव्यू कंप्लीट हो जाएगा, यानी जो भी आपने इन्फॉर्मेशन डाला है यदि वो हंड्रेड परसेंट रियल होगा, सही होगा, तो आपका अकाउंट यहाँ पे खोल दिया जाएगा।
आपके ईमेल आईडी पे Payoneer के द्वारा यहाँ पे कुछ मेल गया होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं योर कस्टमर आईडी यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे लिखा गया है कि तीन बिजनेस डे के अंदर आपका अकाउंट अप्रूव कर दिया जाएगा और यहाँ से आप अपना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। किसी भी साइट से आप यहाँ पे पेमेंट रिसीव कर सकते हैं और भेज सकते हैं। उसके बाद एक और आपके पास मेल आया होगा, मैं उसको भी देख लेता हूँ। यहाँ पे एक और मेल है, प्लीज़ वेरीफाई योर अकाउंट, यानी ईमेल आईडी आपको यहाँ पे क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे वेरीफाइड माय ईमेल पे आपको क्लिक कर देना है। आप अपने ईमेल को वेरीफाई करा लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे ही आप वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करेंगे तो आपको रीडायरेक्ट किया जाएगा और यहाँ पे देखिए हो गया है कि आप आपका ईमेल आईडी सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गया है। यहाँ पे 10 मिनट बाद मेरे ईमेल आईडी पे एक मेल आया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा जो अकाउंट है वो वेरीफाइड हो चुका है और 100% फ्री में मेरा अकाउंट खोल दिया गया है। तो चलिए मैं इसको लॉगिन करके दिखाता हूँ कि कैसा डैशबोर्ड आपको दिखेगा, यहाँ पे क्या-क्या फैसिलिटी आपको मिलेगी। तो यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के हम लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने ये होम का डैशबोर्ड ओपन होगा और यहाँ पे आपको दिखेगा कि आपका जो भी बैलेंस है, जो भी आपने पैसा रिसीव किया है, वो कहाँ कहाँ से रिसीव किया है। और यहाँ पे आप लैंग्वेज भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस लैंग्वेज में आप इस डैशबोर्ड को देखना चाहते हैं। तो यहाँ पे यूएस में आप देख सकते हैं यूएसडी यानी डॉलर में कितना रुपये यहाँ पे है वो शो करेगा। यूरोपियन में कितना है, जीपीबी जो डॉलर वो भी आता है, करेंसी है, उसमें कितना आपने विड्रॉल किया है या विड्रॉल लिया है, पेमेंट एक्सेप्ट किया है, ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे मिलेगा देखने के लिए। और भी काफ़ी फैसिलिटी है जो यहाँ पे आपको दी गई है, उनको भी मैं थोड़ा आपको थोड़ा जल्दी से ओवरव्यू दे देता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। तो चलिए हम जल्दी जल्दी यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप यदि वेरिफिकेशन जो यहाँ पे है, यहाँ पे आप वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं। जो भी आपको यहाँ पे पैन कार्ड अपलोड करना पड़ेगा तो इसको आप वेरीफाइड कर सकते हैं। यदि आप वेरीफाइड नहीं कर पाएंगे तो आप कमेंट कीजिएगा या मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा, इंस्टाग्राम पे आप मैसेज कीजिएगा, मैं इसका भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो और कुछ फैसिलिटी यहाँ पे है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमने बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड किया था वो भी यहाँ पे शो हो रहा है कि मैंने पंजाब नेशनल बैंक का भी मैंने ऐड करके दिखाया और ये बैंक अकाउंट अप्रूव हो गया है। जो भी पैसा होगा हमारे जो Payoneer account में आएगा उसको सेफली आईएनआर में कन्वर्ट करके हमारे बैंक अकाउंट में सेंड कर दिया जाएगा कुछ ही सेकंड के अंदर। और यहाँ पे आप अपना प्रोफाइल में जा कर के यहाँ पे आप पूरा इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि आपने ईमेल आईडी क्या डाला है, आपका नाम, पूरा एड्रेस, सब चीज़ यहाँ पे। और यदि कोई आपको यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो रही है या फिर चाहते हैं अपना एड्रेस अपडेट करना तो यहाँ से एडिट करके अपडेट भी कर सकते हैं और यहाँ से पासवर्ड वासवर्ड चेंज कर सकते हैं। सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। हम दिखाते हैं कि आपका बैंक जो भी है अकाउंट नंबर कैसा दिखेगा, ठीक है। तो चलिए मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। आपको रिसीव में चले जाना है। रिसीव में यहाँ पे ग्लोबल पेमेंट में आपको चले आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको फिलहाल तीन बैंक का अकाउंट ओपन करके दिया गया है, यूके का और यूएस का और जीबीएल का जो था, यानी यूके का जीपीपी, जीबीपी और यूएस का दो अकाउंट यहाँ पे ओपन करके दिया गया है। यदि आप चाहते हैं सिंगापुर का भी हो तो आप सिंगापुर के प्लस पे आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये रिव्यू में चला जाएगा, ठीक है, और अकाउंट खुल जाएगा। तो यूएस का मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे पूरा आपका बैंक अकाउंट का डिटेल दिखेगा। फर्स्ट सेंट्रल बैंक है यूके जो यूएस में स्थित है। यहाँ पे अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, आपका नाम पूरा यहाँ पे दिखेगा, यानी बेनिफिशियल नेम, किसके नाम से अकाउंट खुला है, ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिखेगा। इसको आप कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं और पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं। वैसे ही यूके का है, यहाँ पे अकाउंट नंबर आप देख सकते हैं, आईएफएससी कोड, सारा चीज़ यहाँ पे डिटेल दिया गया है। आप कहीं पे भी इसको शेयर कर सकते हैं। अफिलिएट मार्केटिंग, फाइवर पे, फ्रीलांसर पे, या फिर किसी से पैसा लेना है वहाँ पे आप सेंड कर सकते हैं और वो आदमी डायरेक्ट आपके इस बैंक में डिपॉजिट कर देगा और वो पैसा आपका आईएनआर में आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होकर चला आएगा।
तो आप यदि चाहते हैं कि बैंक वास्तव में यूके में है, ये देखना चाहते हैं, तो इसको फर्स्ट करेंसी बैंक को आप कॉपी कर लीजिएगा और गूगल में जाकर सर्च कर लीजिएगा, तो ये दिखाएगा कि यूएस में ये बैंक अकाउंट अवेलेबल है और ये बैंक अकाउंट अट्ठारह सौ चौरानवे से ये बैंक ओपन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दिखा रहे हैं कि अठारह सौ चौरानवे से ये बैंक वहाँ पे ओपन है, काफ़ी पुराना बैंक है, वहाँ पे आपका फ्री में अकाउंट खुल गया है। इस तरह से आप यहाँ पे Payoneer पे मल्टीपल अकाउंट खोल सकते हैं और मल्टीपल कंट्रीज आप यहाँ पे पेमेंट रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने सिंगापुर के एक बैंक अकाउंट के लिए रिक्वेस्ट डाला है, ये सिर्फ तीन से चार आवर दे रहा है, तो यहाँ पे दो चार मिनट में यहाँ पे क्रिएट होके अकाउंट आपका यहाँ पे आ जाता है। Bank account number, IFSC code, पूरा डिटेल आप इसको सेंड करके पेमेंट ले सकते हैं। काफ़ी सारी यहाँ पे बैंक है, और भी चाहिए तो यहाँ पे आप व्यू मोड पे करके और भी ज़्यादा यहाँ पे अकाउंट खुलवा सकते हैं और हंड्रेड परसेंट फ्री में खुलता है। तो आज के लिए बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा।